नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PJ Lakshya classes. जी हाँ, आप इस चैनल को विश्वसनीय चैनल भी कह सकते हैं क्योंकि आपके लिए जो है हम सबसे पहले पूरे भारत की नर्सिंग से रिलेटेड हर एक अपडेट लाते रहते हैं। और ऐसे ही यदि आप भविष्य में भी पूरे भारत की नर्सिंग से रिलेटेड नॉन स्टॉप जो न्यूज़ या अपडेट होती है वो पाना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर बात करने वाले हैं। वीडियो जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, AIIMS plus other central job जो होती है, यानी कि केंद्र की जो वैकेंसीज होती है, नॉर्सेट के थ्रू हो या और कोई, तो उसमें 80-20 का जो मामला है उस पर पूरा विस्तृत में बात करेंगे और एकदम फैक्ट के साथ बात करेंगे। क्या AIIMS 80-20 हट जाएगा, क्या होगा NORCET 2021 में AIIMS 80-20 का जो मामला वो होगा और क्या है इसके नुकसान, सारी चीज़ें मैं एक एक करके पूरे क्वेश्चन लूँगा। सबसे पहले लेंगे कि क्या 80-20 हट जाएगा। जी हाँ, सबसे पहले बात करते हैं। आप सभी को पता है 10 तारीख का जो कंक्लूजन था, 10 तारीख को जो एक सुनवाई हुई थी उसमें क्या कंक्लूजन था, मैंने आपको वीडियो बना के बताया एम्स नॉर्सेट के थ्रू, जो वैकेंसी हुई है उसके बारे में भी बताया। तो 80-20 हटने के जो चांसेस है उसमें अभी हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ये ज़रूर है कि जजेस ने ये कह दिया है कि स्पेशल सेल और ये जो है संवैधानिक मुद्दा है और संविधान के साथ छेड़छाड़ का मामला है, ठीक है। यानी कि ये बिल्कुल है कि 80-20 तो अब हटने वाला है 100%। इसमें अब आगे क्या होता है, 50-50 होता है या नॉर्मलाइजेशन होता है, उस पर भी बात करेंगे। NORCET 2021 में क्या होगा, तो NORCET 2021 में दोस्तों जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है, वरी यानी कि चिंतित होने की कोई बात नहीं है, don't worry. यहाँ पर जो भी कोर्ट का फैसला आएगा उसके अनुसार ही NORCET 2021 का रिजल्ट आएगा, न कि 80-20 के हिसाब से। यानी सोच लीजिएगा कि सेकंड सप्ताह जो है आ, अपना सेकंड वीक जनवरी का, जनवरी में जो सेकंड वीक है वहाँ पर अंतिम फैसला आ जाएगा। कोर्ट ने ये कह दिया है स्पेशल जजेस की कुछ मदद ली जाएगी, यानी कि जो अभी जो NORCET 2021 का रिजल्ट है वो उसी फैसले के आधार पर आएगा, ना कि 80-20 के मामले के आधार पर। यानी आपको 80-20 का कोई नुकसान नहीं होगा। अब नुकसान क्या है यूँ बता दूं कि लॉन्ग टर्म के लिए क्या नुकसान है। जी हाँ, ये वीडियो जो है आपकी लाइफ में बहुत काम आने वाला, जो भी नर्सिंग से रिलेटेड छात्र है, केंद्र में अपना जो भविष्य बनाना चाहते हैं उनके लिए। तो 80-20 का सीधा नुकसान जो है बॉयज़ को जाता है। जी हाँ, ये नहीं कह रहा हूँ कि गर्ल्स को फ़ायदा है, गर्ल्स को भी फ़ायदा है कि नहीं है वो अब नहीं बात कर रहे, लेकिन बॉयज़ को सीधा नुकसान जा रहा है। क्योंकि आप सोच सकते हो कि ये वहाँ पर चलो मान लिया कि 120 जो टोटल नर्सिंग के स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 120 माना कि पास हो गए, ठीक है, उसमें से 80% जो गर्ल्स ली जाएगी और जो है 20% बॉयज़ लिए जाएंगे। तो ऐसे भी बॉयज़ होंगे जो गर्ल्स से ज़्यादा नंबर रखते हैं लेकिन 20% में नहीं आते। यानी सीधा नुकसान है कि गर्ल्स को 100 नंबर आ रहे हैं और बॉयज़ को 110 नंबर आ रहे हैं, फिर भी वो सेलेक्ट नहीं हो रहे। यानी कि सीधा जो है इसका नुकसान जो है वो सीधा बॉयज़ को जा रहा है, मेल कैंडिडेट्स को जा रहा है। यानी कि सरकार को ये सोचना चाहिए था, पहले नहीं सोचा तो कोर्ट जो है उस पर भरोसा रखेंगे और 100% कोर्ट जो है श्योरिटी के साथ मैं कह सकता हूँ कि इस पर आपके लिए जो है एकदम पॉजिटिव जो है अप्रोच के साथ सुनवाई करेगा। और सेकंड अभी जो सेकंड आने वाला है जनवरी का वीक, वहाँ पर फाइनल सुनवाई हो जाएगी। फाइनल हियरिंग के बाद जैसे ही कोई न्यूज़ निकल कर आएगी उसके बाद ही जो है इसका रिजल्ट संभव है 2021 का जो NORCET का है। इसके अलावा पुराने छात्रों की बात करें तो पुराने वालों को जो है उनके साथ न्याय ज़रूर होगा, किसी को हटाया नहीं जाएगा, लेकिन पोस्टेज बढ़ा के जो है वहाँ पर कुछ अच्छे नंबर्स के कैंडिडेट्स थे उनको भी शामिल कर दिया जाएगा NORCET 2020 में, यानी 2020 की जो वैकेंसी थी उनको भी वरीड होने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ अब बात करते हैं हट जाएगा कि नहीं हटेगा। मैं तो अपने चैनल के माध्यम से यही कह रहा हूँ कि 80-20 100% हट जाएगा, जो कि कोर्ट का रिस्पॉन्स आया था दस, जो अभी 10 दिसंबर का हियरिंग थी कोर्ट में, उसके अनुसार जो है अब लास्ट और फाइनल हियरिंग फाइनल डिसीजन जो है कोर्ट ने एकदम स्पष्ट शब्दों में कह दिया है कि जनवरी में जो है सेकेंड वीक में आने वाला है। और अब आपकी राय लेना चाहूँगा कि गाइज़ आपको क्या लगता है कि 80-20 होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए। सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में बेधड़क बता सकते हैं, हम जो है एक एक कमेंट पढ़ेंगे और जो है हो सकता है कि अगले वीडियो में जो है आपको वहाँ पर हाईलाइट भी करें। ऐसे ही पूरे भारत की नर्सिंग से रिलेटेड हर एक अपडेट हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके और पास में बेल नोटिफिकेशन आ रहा है उस पर दबा दीजिएगा। वैकेंसीज़ की न्यूज़ तो आपको लगातार मिलती रहेगी, साथ ही साथ कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट भी आपको मिलते रहेंगे इस चैनल के माध्यम से। E S I C, railway, P G I की वैकेंसी भी जल्दी आ रही है, तो वो जो है वैकेंसीज़ का वीडियो आपको इसी चैनल और जो दूसरा चैनल है PJ VACANCY हब, दोनों चैनल पर मिलेगा। तो आप यूट्यूब पर सर्च करें PJ VACANCY हब और वहाँ से उसको भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपसे कोई भी अपडेट जो है छूट ना पाए। गाइज़ तो आपको क्या लगा कि आ, मैंने जो बात की वो सही है कि नहीं है वो भी बताना, और 80-20 सही है कि नहीं है, हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.